नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सुभी का आपके पने यूट्यूब चैनलन में आई होप आप लोग अपने घरों पे सुरच्चित होंगे अच्छे होंगे इस कुरोना के समय में और मैं आज आप लोगों के लिए एक बहुत ही मास्ट्रिक लेकर आया हूँ जो कि एकसल पार्मूले के लिए है आप अगर यूज करेंगे तो आप लोग एकस्पार्ट हो जाएंगी और साथ ही साथ आप लोगों की बहुत काम आने वाली है तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो देर न करते हुए चलते हैं कंप्रेटर के स्क्रीन पर और आप यहां देख प्रवायरी की यह वह नेम है तो दोस्तों आज हम आपको बताते हैं वीलू को फॉर्मूले के मतलसे इसको कई से फाइड करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले तो हमें देख लेना होगा की हमारी काटेगरी कौन से सीट पर है तो हमारी है यहां पर सबकतेगरी उड़नी है इसके लिए सबसे पहले हम क्यूज करेंगे बी लूप फार्मूलर का तो जैसा कि आपको पता ही होगा क्यों कोई भी फार्मूलर लगाने से पहले हमें इस कल्टू लगाना पड़ता है उसके बाद टाइप करेंगे बी लूप और इसके बाद अब देखें लूप बेलू हमारी यह है उसके बाद कॉमा लगाने टेपलरे टेबलरे में हमें देखना है कि हम ने कहाँ पर ये टेबल रखीए तो meeting में हमने रखीए इसको लेते हैं यहाँ से टेपलरे देदे Bennett न लगाते हैं और अब पूछ रहा है कॉलम इंडेक्स नंबर हमारा दोस्तों यह समझने वाली चीज यहां पर हमें देखना है कि हमारा जो हम धोड़ रहे हैं वो हमारे कौन से कॉलम में है तो जहां से हमारी लुक पहले इस्टार्ट होती है वहां से हम गिनना स्टार्ट करेंगे एक दो त टीन और यह चार छार हमारी लोप लिन कॉलम इंडेक्स नंबर इसके बाद फिर से कौमा लगाएंगे अब ट्री और फाल्स त्रूकालस में अगर आपका डाटा सोटाइज है तो उसे हम त्रू करेंगे अगर फाल्स है अगर फाल्स नहीं है जीरो और लेक्ट कर देते हैं बन इंटर करते हैं यह देखिए यहांप पर हमारी सब कटेगरी निकल कर आ चुगी इसको नीचे तक ट्रेक कर देंगे तो देखिए हमारे सारे प्यू प्यू याँ पर आ डूंड कर लानी है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे अगर हमारे पास तो एक ट्रिक होती है कि से कॉपी करेंगे और फाइंड करेंगे find किया और paste किया उसके बाद में यह देखेंगे यहां से फिर copy करेंगे फिर वहाँ paste करेंगे तो ऐसे में तो हमारे पास मतलब बहुत time लग जाएगा तो हमारे पास हो सकता है इससे भी लंब भी list हो तो हम उसे कई दिनों में निप्टारा करेंगे लेकिन be look up की मदद से हम कैसे इसको चुटकियों में मिन्टों में इसको solve कर सकते हैं कैसे करेंगे चलिए इसको भी देख लेते हैं तो सबसे पहले हम लगाएंगे is equal to be look up उसके बाद में look up value देते हैं name comma table array table array में हम दे देते हैं यहां पर अपनी जो table है ठीक है उसके बाद में फिर comma लगाएंगे column index number पर जहां से आपकी look up value start होती हैं उसके आगे जितनी भी row के बाद आपकी है वो number रहेंगे उनको देना रहेगा number यहां पर हम दे देते हैं 2 और फिर से हम लगाते हैं comma इसके बाद zero और bracket बंद कर देते हैं तो यहां पर देखें कि हमारी implied निकल कर आ चुकी है इसको नीचे तक ग्रेक कर देंगे यह देखें सारी implied यहां पर निकल कर आ चुकी है कितनी भी लंबी लिस्ट होगी वो आपको यहां पर मिल जाए याफ और पताते हैं अफेसल में जैसे कि अगर आपको एक ही वर्ड आपको इतने सारे column में आपको फिल करने हो तो आप कैसे करेंगे तो उसके लिए एक हो त्रिक याफ ने कुछ भी टाइप किया उसके बाद मैं इसे भी करेंगे उसके बाद पेस्ट करेंगे तो ऐसे किया है मैं आप बहुत ही सॉट ट्रिक बताता हूँ कैसी करना है इसके लिए आपको सेलेक्ट करने नहीं सिंपल सा जितनी सीटों पर आपको टाइप करने वह एक वर्ड तो मैं यहाँ पर टाइप करता हूं मालो यह वर्ड है अब आपको अभी इंटर नहीं करना है उसके साथ ही कंट्रॉल में इंटर करेंगे तो देखेंगे यह जो आपको फिल करना था एक ही ही से आपने यहाँ पर सारी भील कर दी है तो कैसे लिए ट्रिक यह आप हमें कमेंट करके जरूल बताइएगा और साथी शाथ वीडिय को लाइक कीजिए, सेर कीजिए, चैनल को सब्स्राइब भीजिएगा, थैंक यू